गर पे इनकी अस्तापना होती है और इस लाइक नहीं हम लोग के इनकी सेवा कर सके पर जो जितनी शर्दा बक्ती है उसी इसाब से इनकी सेवा करते हैं और पाउन दिन का होता है बापा की कितनी किर्पा रही सब्सक्राइब विल्गुल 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 इसमें कैशक है राजी चोटा वेसे तो इनकी ऐसी करपा है कि हम सारा परिवारी संगीज से जुड़ा हुआ है और पन्ना गिल को तो आपने देखा ही होगा इंडेन अडल सेकेंड में और पूनम ने भी गाया गणपती जी के भजन बिटिया ने अभी छोटा राजगिल LSL मेलोडीज लेके आ रहा है उसमें एक इसका जितने भी हमारे पंजाबी गीत होंगे उसमें जाएंगे उससे भी आपका भरपूर समर्थन चाहिए आशिरवाद चाहिए राजगिल पर्चे करानी कहा है वो तुकानी देखा है यह तो समने खड़ा है आद मे और जी बहुत मत आई हो बस आप सब का आशिरवाद चाहिए तरड़ा सच्चा है मा का दरबार मेरी मया का जाब नहीं जाए बाता दे घर का महाओ संगीत में था म्यूजिक में थे क्या इसी फिल्ब में जाना था आपको या फिर गर के महाओ की जाना था आपको जी एक्चली बचपन में मैं तरड़ा संगीत से दूर भागता था मैंने देखा हुआ है देखा हुआ है कि मैं इसके रूम में कभी कोई प्रैक्टिस करता तो आते पहले हर्मोनियम हट आता था इसको मेरा रूम से लेजिए बाहर और ऐसी महारानी की किरप हुई सरसती माता कि कि अच्छा से इसको सूर की नौलेज हो गई बस इतना ही संगीत के लिए इतना ही काफे है कि सूर और ताल की नौलेज ने चाही था आप अगा नाम गिलेचु ने लोगों में दिया जाता है, किया इस मरियादा को बनाए रखने के लिए कितना मुश्किल आप के लिए कोई बजन के इसन बनाना किया रिलखा का वेटा है, जी मतलब कितना चैलेंजिग होता है यह बहुत जादा चैलेंजिग है, मतलब इनके ज सिखाया कि गाने से पहले शब्दों का चैन करो वैसे शब्दों ने जिए कि जो एक ब्रित से लेके बच्चे तक जो जिसके समझ में आ जाए और मेरी भी यही सुरू से यादत रही कभी मैंने ऐसे भजन मेरे पास बहुत आते हैं तो जिसका कोई सिर्ण नहों कोई पैर होता है लेकिन उनका हमस्वाब जाए के लिए कभी मुझे उसमें करेक्शन करना पड़ता है कि चलो भाई भजन है तो इसको करेक्शन कर देते हैं कौन से ऐसा बजन था गाना था जिसको लखा बनाया रात औराथ पब्लिक में रात औराथ भीरो बनाया प्यार दिया पब्लिक में इंजुस्तान के पूरे वर्ड ने प्यार दिया देखिए मेरी शुरूआज जो है वो महादेव जी के दरभार से हुई बावा बैदना से बिहार में था पहले अब जारखंड तो वहां करीब 9 साल मैंने कावड भी चड़ा ही पैदल क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि हमारा कावडिया संग जम्शेदपूर था उसके मां मेंबर था और हमारे इर्दगेर जितना भी था वो एक तरफ घर के गुरद्वारा साह और फिर टी सिरीज का बुलावा आया मेरे पास घुल्चन जी का बुलावा आया उनके छोटे भाई दर्शन कुमार जी और उन्होंने मैया का चोला है रंगला ये भजन सबसे पहले उन्होंने या बंबे में मुझसे गवाया जिससे बहुत प्रसिद्धी मिली बड़ा और सारी दुनिया में वो निया का चोला है रंगला आज भी बचता है उससे मेरी शुरुआ तो देरी देरी जो है वैस्टे की तरफ लोग भाग रहे हैं जो पुरानी गाने हैं बाजन है वो आज भी निके अंदर हमारी इंदुस्तान के रूरू में बचती है चीज़े तो आप ठीक है समय के उसार उसमें म्यूजिक में चेंज हो सकता है क्योंकि म्यूजिक गीत को जो है वो संगीत खिला देता है गीत संगीत का मेल है साज और आवाज और केवल आवाज भी यूज़ करें वो भी ठीक है लेकिन साज के साथ उसका डबल परभाव बढ़ता है सुन वो ऐसे भजन गाएं या वैसा मेटर चुने जो पब्लीक को मेसेज दे भगवान की भक्ती का और प्रस पर पेम का आपस में प्रेम का कि मोजी सरकार ने हर समात के वर्ण को मलत किया है कलाकारों के लिए क्या उत्र वैसा किया जो कि प्रेणा दायक मान देया कि अधिक लड़ाइब ती बीच में सिंगर्स की राइटर्स की सिंगर्स की कि उनको कुछ नहीं मिलता है गाना गया फिर अप्र निविए मैं इस मामलें कभी पढ़ा ही नियास तक मैं केवल और केवल भजन गाने और सुनने में शुकिन हूँ अभी आभी हम साथ हम दो हम था अचैनल नालो जी पर हैं लालो जी किवाड़े हैं लालु जी कि अभावा प्यान हैं निरुची आम यह दो पराम सुन के गए हमारा पटना में और अभी मेरे खाल से वह कुछ तबड़ीत उनकी खराब चल लीन लालु जी की बस मैं अपने मार्ग दर्शक वो भी जा यतने भी हमारे देश के मार्ग दर्शक हैं उनको मैं यही परातना करूँगा और इनके चरणों में परातना करूँगा कि यह हमें भी सदबुद्धी दे और उन्हें भी सदबुद्धी दे ताके सब का ही विकास हो सके आजनाना है हगोगा और banco Anh जोना है रंग ला मिया का क्शोला है रंगला मिया का जोला है रंगला मेरी मां का चोला है रंगला गनपती की शुरुवात महराज से ही हुई मैंने पढ़ा ऐसा कि जब हम हमारा देश गुलाम था तो अजादी के दिवानों को एकठा करने के लिए यहां महाराज से गनपती जी की पूजा का अरंब हुआ और उसमें देश के प्रती मीटिंग भी होती थी जिससे अंग्रेज लोग परचित नहीं थे और गनपती जी के भक्तों को या सारे देश वासियों को मैं फिर दुबारा ही रिबिट करूँगा कि हम आप जिस भी धर्म के हैं तो एक अपने धर्म के पती अडिग रहें लेकिन दूसरे धर्मों का भी सतकार करें और आपस में प्रेम बढ़ाएं क्योंकि हमारा देश सदियों से आज से जितना लिए जितना ग्यान बढ़ारत ने दुनिया को दिया उतना किसी और नहीं दिया सन 17 सो पहले से 17 सो पहले कोई वेग्यानिक नहीं था कोई सेंटिस नहीं था अंग्रेज हमारे देश में आये और यहां का ग्यान सारा लूट के उन्होंने विज्ञान का विश्कार किया पूरा ग्यान भारत ने सारी दुनिया को दिया है इसलिए हम सारे ग्यानी बने आपस के मदवेदों को छोड़ कर सबका स्वागत है सब पर बाबा की दृष्टी बहुत अला बजी पीटा जाएगी मेरी आपस कर दो आपस कर दो अब सकतके जो जो में पोटेश्व निगालाओ जाएगा अबसाइब लूवल किना गर्दा प्यार प्यार फिर कैसे बता जलेगा किना प्यार करते हैं बताइए सब्सक्राइब करें चलो बावा दूंको त्रक्की दे और आप सब लेसल मेलोडीज और यह 24 को रिलीज हो रहा है और आप सब लेसल मेलोडीज यूट्यूब पर जाहिए और सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करिए यह पंजाबी इंडिन इडल टू में थे और इनके भी बहुत सारे अपकमिंग सॉंग आ रहे हैं और बहुत सारे आटिस्ट को हम और जोड़ रहे हैं यह एक रेकॉर्ड लेबल है और इसका मैं बहुत हाई लेवल तक सब्सक्राइब कर दोड़ाइब कर दोड़ाइब कर दोड़ाइब कर दोड़ाइब अब मैं यही घडबती पपा के चरणों में अर्धास करूंगा के इनको सारी सुनने वालों का अच्छा अशिरवाद मिले और इसे गाइट भी करें कि किस परकार के गाने और चाहिए इनको कैसे गाने चाहिए पापा के सामने एक लाइन गुंग नैंग या इसी गया दोड बतीना बजावी में तो दूर ना तू जावी फिलाल मैं इतना ही सुनाओंगा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जब रिलीज हो तब आपने पूरा गाना सुनिये और बताइए मुझे कैसा लगा अब आपरुच कहांगे बस मेर ब्रदर को अल्दा वैस कहोंगे मेर भाई कुब तरखी करें और इसका खुब नाम दो आप से एक लाइंग पूजाए आया लाल बाग का राजा हो गली गली में धूम मटी है गली गली में धूम मची है बजे गजब का बाजा आया लाल बाग का राजा मेरा लाल बाग का राजा अ हमारे मेरे बहुत अच्छे लुजए फिरे पिच्छी आद्ग है पिच्छी अरुमेंटिक सौंग है बेसिकली तो इसमें बहुत अच्छी वाइब सुने उसके बदाइब को समझ जाया किया है मैं तो संगीत के जरीए समझाना कर समझा दिया वार फिर शुनके बताना है ने वेल शुक्छी इस इसमें हमारे हनी हाडी है फिर हमारी जो मॉडल शिमला की बहुत अच्छी मॉडल है अकरिती सरगोली फिर इसमें छोटा सा फीमेल वर्जिन भी है वह एक सिंगर है नवनीता शर्मा वह अच्छा गाती है तो जब रिलीज होगा तो आप वह पार्ट भी पता चलेगा कि इसमे अच्छा आपके लिए कि पहला गाना है एक शुरुवात होती है पहला प्रड़ेक बहुत अच्छा उने दूसरा चैलेंज ही है कि लखा के बेटे हैं तो कित्रा प्रेसर आपके उपर गया गाना अच्छा बनना जी नहीं तो बनाते रहे है बंते रहते है यह काफी पहले बना क्या अक्छूल यह दौसरा में बना तो इनको मैंने काने सुनाया इन하기 और आपकश झांट कि अच्छा यह करेंगे तो यह जब मंहार ला नहीं सुना तो मैने पछे आखक नुने करेंगे, sources, परकादर प्रषण ने जोकिसी में पु bash नमस्कार में पन्नागिल और ये बदाते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मेरे छोटे भाई राज गिल जो कि किन्ना में करदा प्यार से अपना डेब्यू कर रहे है बहुत बहुत प्यार मेरे भाई को और जैसा कि हमारे खानदान को भगवान ने ब्लेस किया है सिंगिंग के लिए मैं चाहता हूँ कि वो इस लेगिसी को ऐसी आगे बढ़ाए और खुब गाए और गाता ही जाए और आप सब के दिलों में चाह जाए इस गाने को बहुत सारा प्यार दें ये मेरे गुजारेश है आप सब लोगों के साथ और जितना उस्ता कات शेर करें और जिस जिस से आप लोग प्यार करती है इसको जरुर्भ बताए कि किन ना में खरदा प्यार उसको यह गाना भेज कर इसको मुजिक में लाने वाले भी भगवान है और इसका जो प्रुजान बड़ा है आज से अगर मैं कहना चाहूं कि आज से 10-15 साल पहले तक इसको मुजिक में कुछ ऐसा कुछ खास इंटरेस्ट या लगाव नहीं था लेकिन इसका रुजान और इसका हाड़ वर्क जो इसने रियाज किया है और सीखा है और खुब मैनित की है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे बहुत अच्छा गायग और ऐसी गाते रहे एक लाइन आपका कोई सुपरीब गाना है भक्ति वाला क्या बात है अच्छा तो मैं अपना ही मेरे कल्बन था तेरी एक्खा चैसी मेरा ही सुरूर दस हो या खेर में थो की कुसूर क्यूं हो गई है मेरे कोलो दूर हीरी है हीरी है थैंक यू मेरे भाई को मेरे तरफ से बहुत सारी गुड विशेस, गुड लग बस मेरे भाई योई तरक्की करे और ऐसे अपने कानों से सब का दिल जीते मैं आपको भजन ही सुनाती हूँ काना वाला काना जी का हो श्रीबा के बिहारी लाल गोपाल मन रखियो अपने चर्णन में तन रखियो श्री विंदावन में श्रीबा के बिहारी लाल गोपाल मन रखियो अपने चर्णन में